हेलो फ्रेंड्स, सभी का स्वागत है एक और clash of clans के इंटरेस्टिंग एपिसोड में। अगेन आप सभी को पता है CWL season has been started and आपको चाहिए बहुत सारे बेसेस, तो मैं लेकर के आ गया हूँ top 10 bases for town hall 15। तो बिना किसी देरी के चलो चलते हैं बेस नंबर 1 की तरफ। Here we go the base number 1। ये एक डायमंड शेप बेस है। पर्टिकुलरली अगर आप बेस के डिजाइन देखोगे तो काफी कूल लगेगी। टाउन हॉल कंपार्टमेंट के जस्ट पीछे में रेज टावर है with monolith X-Bow giant bomb वो सब कुछ रखे हुए हैं। और इधर भी एक रेज टावर है। इस रेज टावर की रेंज में तीनों मल्टी इन्फर्नो आ रहे हैं, इधर मोनोलिथ के साथ में एक्सबो के साथ में टाउन हॉल आ रहा है। तो भाई डेडली बेस है, एयर स्वीपर प्लेसमेंट बढ़िया है, क्लैन कासल बिल्कुल into the core into the centre रखा हुआ है, तो वो भी आपको डेफिनेटली बहुत बढ़िया सा वैल्यू देने वाला है। एंड इस बेस के लिए particularly I am suggesting you to use a 3 ice golem 5 archer is definitely defending your base. और ये रहा scout view, here we go. And इधर भी ये देख सकते हो आप सारे के सारी walls with lots of open wall passing. ये था बेस नंबर 1। चलिए अब चलते हैं बेस नंबर 2 की तरफ। ये रिंग बेस है एंड, uh, सब तरह के बेसेस आएंगे इस वीडियो में। तो ये रिंग बेस है बट ये थोड़ा सा डिफरेंट है, सुपर आर्चर्स के लिए बैठ कर रखा है। इसमें दोनों एयर स्वीपर इस तरफ है एंड इस तरफ अगर आप देखोगे जहां तीन multi rage tower, uh, town hall सब आ रहा है, बट वहां पर इतनी ज्यादा बॉम्ब प्लेसमेंट कर रखी है, super archer blizzard type of attack इस वाले बेस के अंदर में आकर के फेल हो जाएगी और आपको एक ग्रेट डिफेंस मिलने के चांसेस रहेंगे। और तो यहां पर देख सकते हो मो-, आ, मोनोलिथ के आगे में रखा हुआ है tornado trap with eagle artillery as well. And इस वाले बेस के अंदर में I am suggesting you to use a 1 electro titan head hunter rest archer combination, because कई बार किन्हीं किन्हीं लोगों को पता होता है कि इधर बहुत सारे जायंट बॉम्ब निकलेंगे तो वो ब्लिम्प इधर से थ्रू करते, तो अगर इलेक्ट्रो टाइटन आती है तो वो डैमेज दे सकती है अपोनेंट के ट्रुप्स पे, तो डेफिनेटली आपके लिए एक 1 star type of attack हो सकता है। Here we go the scout view of the base and ये रही इसकी वॉल्स। अगर आप देखोगे थोड़ा डिफरेंट है, थोड़ा बढ़िया सा ये बेस है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं बेस नंबर 3 की तरफ। Here we go the base number 3। Again ये एक डायमंड शेप बेस है। डायमंड शेप बेस यूज करोगे बहुत अच्छा वर्क करेंगे। तीनों के तीनों इन्फर्नो मल्टी पे दो रेज टावर है। ये वाली रेज टावर की रेंज अगर मैं आपको दिखाऊं, तीनों मल्टी दोनों एक्सबो आ जाएगी रेज में, और इधर एक और रेज टावर है उसमें दोनों स्कैटर शॉट मोनोलिथ दोनों एक्सबो टाउन हॉल, तो दोनों रेज टावर की वैल्यू आपको अमेजिंग मिल जाएगी। अपोनेंट कंफ्यूज हो जाएगा। बॉम्ब प्लेसमेंट काफी अच्छा कर रखा है। टोर्नेडो ट्रैप अगर आप देखोगे तो वो यहाँ पर रखा हुआ है with black mine and all. And ये बेस बहुत बढ़िया एंड सेक्सी सा वर्क करेगा। Here we go the scout view of the base and ये भी सारी की सारी वॉल्स। एंड इसके सीसी की अगर बात करूं तो भाई use the 3 ice golem 5 archer in the CC and definitely you gonna rock. चलो चलते बेस नंबर 4 की तरफ। ये तो था थर्ड, ये भी डायमंड था। Here we go the base number 4, again a diamond. Diamond bases is just pretty working amazing, but इसमें ना स्पेल टावर चेंजेस है। यहाँ देख सकते हो टाउन हॉल के फ्रंट में रखा हुआ है invis spell tower with monolith, invis कर देगा ये दोनों के दोनों मोनोलिथ एंड टाउन हॉल को। उसके पीछे में रेड टावर है, रेड टावर टाउन हॉल दोनों एक्सबो दोनों scatter shot with multi inferno को कर देगा इनविजिबल। एक मल्टी इन्फर्नो ईगल के साथ है with lots of trap, hidden Tesla, giant bomb वगैरह। एंड यहाँ पर multi inferno into the core of the base रखा हुआ है with Two red bomb and clan castle. ये पूरा का पूरा बेस है। इस बेस के सीसी की अगर मैं बात करूं तो use a three ice golem five archer. Here we go scout view of the base without any trapping. ये रही इसकी सारी की सारी वॉल्स एंड अब आप यूज करने वाले हो तो वो आप देख लेना। चलो चलते बेस नंबर फिफ्थ की तरफ। तो अगेन ये एक डायमंड शेप बेस है एंड अगर आप इस बेस को देखोगे टाउन हॉल एक्सपोज्ड अलग साइड पड़ा हुआ है, टाउन हॉल के जस्ट बैक में रखा हुआ है रेज टावर विद दो multi inferno and a monolith. Rage tower में क्या क्या रेज में आ रहा है आप देख सकते हो, टाउन हॉल, दो एक्सबो, दो मल्टी इन्फर्नो, दो बिल्डर हट विद मोनोलिथ। तो यहाँ पर डेडली कॉम्बिनेशन है जिसमें सीसी में आप यूज करना three ice golem five archer. Centre में देख सकते हो ईगल के साथ में मल्टी पड़ा हुआ है। इधर टोर, आ, इधर एक और रेज टावर है, इस रेज टावर में बिल्डर हट रेज में आ रहे हैं, hidden Tesla, X-bow, scatter shot as well. और यहाँ पर चारों के चारों हीरो रखे हुए, टोर्नेडो ट्रैप रखा हुआ है। तो अपोनेंट डेफिनेटली पर्टिकुलरली इस बेस से काफी ज्यादा सफर करेगा अगर ये उसको मिलता है। एंड कई बार अगर वो बैक से अटैक करेगा तो वन स्टार कर देगा, फ्रंट से अटैक करेगा तो टू स्टार कर देगा। तो ऐसे बेसेस बहुत बढ़िया काम करते हैं सी डब्ल्यू एल में, इंजॉय करो एंड भाई आप आग लगाई दोगे। एंड इस बेस के सीसी में I am suggesting you to use a three ice golem five archer. Scout view देख लीजिए एंड ये रही सारी की सारी वॉल्स इस बेस की। चलिए चलते हैं बेस नंबर सिक्स की तरफ। Here we go the base number six guys. Again काफी ज्यादा अमेजिंग ये वाला बेस है। अगर आप देखोगे तो टाउन हॉल है, टाउन हॉल के पीछे में रखा हुआ है poison tower with tornado trap and the monolith itself. Centre में रखा हुआ है rage spell tower with two multi inferno, two air sweeper की पोजीशन भी इस साइड ही है। रेज टावर में देख सकते हो तीनों मल्टी दोनों एक्सबो रेज के अंदर में आ जाएगी, तो बहुत ही बढ़िया सा एक पर्टिकुलरली वैल्यू मिलेगा। टाउन हॉल के आगे में किंग रखा हुआ है, वार्डन रखा हुआ है, वो आपको और भी बढ़िया सा वैल्यू देगा। ईगल आर्टिलरी आपके अटैक को सेव कर ही लेगी। एंड सीसी की बात करें तो use three ice golem five archer in the CC. Here we go the scout view of the base without any trapping and ये रहा सारा का सारा वॉल्स। ये बेसेस बहुत बढ़िया काम करने वाले हैं। आज की वीडियो आपके लिए बम्पर रिवॉर्ड होने वाली है। चलिए अब चलते हैं बेस नंबर सेवेंथ की तरफ। ये हमारा एक्टिव वॉल लेआउट है। अगर ये देखोगे तो पर्टिकुलरली बॉक्स डायमंड बेस का मिक्सचर है। टाउन हॉल के फ्रंट में रखे हुए बहुत सारे trap with invisible tower monolith and invisible tower mono and town hall दोनों को इनविजिबल कर देगा। फ्रंट में बहुत सारे ट्रैप है, डन टेस्ला, कैनन, एक्सबो ये सब रखे हुए। रेज टावर बैक एंड पे रखा हुआ है। अगर देखोगे रेज की वैल्यू, तीनों मल्टी, दोनों एक्सबो, ईगल, दोनों बिल्डर हट सब रेज में आ रहे हैं। एंड वहीं पर टोर्नेडो ट्रैप भी रखा हुआ है, तो आपको और भी बढ़िया सी वैल्यू मिल जाएगी। किंग एंड वार्डन भी यहाँ ईगल के आजू बाजू में रखा हुआ है। स्कैटर शॉट कंपार्टमेंट थोड़े दूर दूर है, एक में रॉयल चैंपियन है, एक में आर्चर क्वीन है। And here we go the scout view of the base without any trapping over here. And here we go the walls of the base. अगर आपको देखनी है तो डन। एंड इसका सीसी अगर बात करोगे तो use three ice golem five archer, it's working pretty fine in this base. चलिए चलते हैं आगे वाले बेस की तरफ। And here we go the base number eighth. And ये देखोगे तो ये तो पर्टिकुलरली एक बॉक्स बेस है, ठीक है।
बॉक्स बेस है एंड इसमें क्या रखा हुआ है, दो रेज टावर है, टाउन हॉल पे एक रेज टावर है जो रेज कर देगा दोनों एक्सबो, दोनों multi, town hall builder hut and एक पीछे में रेज है जो रेज कर देगा दोनों एक्सबो, मोनोलिथ, तीन हिडन टेस्ला, मल्टी इन्फर्नो। तो दोनों तरफ डेडली डैमेज हो जाएगा इस बेस में। टाउन हॉल के फ्रंट में रखा हुआ है किंग वार्डन और सारे ट्रैपिंग वगैरह रखे हुए हैं, स्कैटर शॉट अलग अलग साइड पे। तो अपोनेंट ऐसे बेसिस में कंफ्यूज हो जाते हैं कि उन्हें करना क्या है, उन्हें समझ ही नहीं आता। तो ये बेसिस भी काफी अच्छा काम करते हैं। इसका CC again three ice golem five archer use करना। स्कॉट व्यू ये रहा बेस का and here we go the walls of that base without any trapping. चलिए चलते हैं आगे वाले बेस की तरफ, the second last base of the video, the base number nine. And ये पर्टिकुलरली एक रिंग बेस है, ठीक है। अब ये रिंग बेस है, ring bases try at your own risk, क्योंकि रिंग बेसेस में क्या होता है, या तो वन हो जाते हैं या तो इजीली थ्री कर देते हैं। अगर बंदों को रिंग बेसिस को टैकल करना आता है तो इजीली थ्री हो जाएंगे, और टैकल करना ही नहीं आता तो ये बेसिस 1 स्टार हो जाते हैं। दो रेंज टावर है, दोनों की रेंज में आप देखोगे तो देख लो सारे के सारे, दोनों के दोनों, चारों के चारों एक्सबो, दोनों तीनों मल्टी इन्फर्नो, दोनों यहाँ पर स्कैटर शॉट रेंज में आ रहे हैं। और यहाँ मोनोलिथ के आगे में रखा हुआ है एयर डिफेंस, सीसी वगैरह रखा हुआ है। इस बेस में यूज करना three ice golem five archer काफी अच्छा काम करेंगे। स्कॉट व्यू ये रहा एंड वॉल्स ये रही। अब try at your own risk, क्योंकि रिंग बेस तो लक पे डिपेंड करते हैं बेसिकली। चलिए अब लास्ट बेस की तरफ चलते हैं। Here we go the last base of the video, the base number 10। And ये बेस देखोगे तो ये काइंड ऑफ अ डायमंड है, बट डायमंड बॉक्स शेप में है, तो ये काफी इंटरेस्टिंग है। इसमें दो रेंज टावर है, ये वाला रेंज टावर की रेंज में देख लो X-bow multi scatter hidden Tesla, same इधर भी आ रहे हैं बॉम्ब टावर भी, सेंटर में एक और मल्टी है, टोर्नेडो रखा हुआ है, ईगल आर्टिलरी वगैरह रखे हुए, टाउन हॉल कंपार्टमेंट में रखे हुए बिल्डर आर्ट, मोनोलिथ इटसेल्फ। तो ये बेस भी मतलब ठीक ठाक ही है। स्कॉट व्यू की बात करें, here we go the without any trapping and here we go the walls of that base. And इस बेस की अगर मैं सीसी की बात करूं तो use three ice golem five archer maximumly, तो यही यूज करो। रिंग बेस हो जहां सुपर आर्चर का डर लगे वहां इलेक्ट्रो टाइटन यूज करो। तो यही सब कुछ रही बेसिस की वीडियो। सारे के सारे बेस के लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, जाओ कॉपी करो और मचा दो अपने CWL में लगा दो। आज मिलते हैं अगले एपिसोड में। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, सब्सक्राइब करके जाना 40 के करने, ठीक है। Bye bye, tata, take care of yourself, clash on.